नमस्कार दोस्तों, मैं राजकुमार thenua आज आपको बताऊंगा कुछ एडिशनल plotting features के बारे में कि आप अपने plot को और अच्छा किस तरीके से कर सकते हैं या डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कैसे उसे plot कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप कंट्रोल करना चाह रहे हैं एक्स और वाई axis की जो लिमिट्स हैं बेसिकली उन्हें कंट्रोल करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर कुछ कमांड्स हैं उनकी मदद से आप कर सकते हैं। इसकी रिक्वायरमेंट आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं पड़ेगी। कई बार ऐसा होता है कि जब जो plot बन के आता है तो उसके जो एक्स axis और वाई axis है वो आपके कंट्रोल में नहीं होता है, वो अपने हिसाब से कुछ बाय डिफॉल्ट वैल्यू ले लेता है। लेकिन आप चाह रहे हैं कोई स्पेसिफिक लिमिट चाह रहे हैं कि ये एक्स की वैल्यू यहाँ से लेके यहाँ तक स्टार्ट होनी चाहिए, वाई की वैल्यू यहाँ से लेके यहाँ तक स्टार्ट होनी चाहिए, उस रेंज में आप जो चाह रहे हैं उसी रेंज में करना है, तो आप axis को चेंज कर सकते हैं। तो axis के साथ अगर आपको कुछ फॉर्मेटिंग करनी है बेसिकली तो उसके लिए कमांड है। अगर आप लिखते हैं v is equal to axis, तो इससे क्या मिल जाएगा आपको, फोर एलिमेंट का एक रो वेक्टर मिलेगा जिसमें x minimum, x maximum, x axis पे मिनिमम वैल्यू क्या है, मैक्सिमम क्या है, ऐसे ही y पर मिनिमम वैल्यू क्या है और मैक्सिमम वैल्यू क्या है, ये उसमें आएगा। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि जो हमारा करंट plot आ रहा है उसकी लिमिट्स क्या हैं। अगर आप चाहते हैं उन लिमिट्स को चेंज करना तो आप स्पेसिफाई कर सकते हैं इस तरीके से, axis ब्रैकेट लगाया, यहाँ पर लिखा आपने स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एक्स मिनिमम जो मिनिमम लिमिट है, x maximum, similarly y minimum, y maximum. तो इससे आपकी जो लिमिट है बेसिकली वो एडजस्ट हो जाएंगी। क्लियर है? अगर आप चाह रहे हैं कि दोनों axis बराबर आए, इक्वल आए, एक्स axis भी उस पर भी रेंज उतनी हो और वाई पर भी उतनी हो, तो उस केस में आप लिख सकते हैं axis इक्वल। तो this command sets the axis increment to be equal on both axis. Axis square आप लिखते हैं तो ये command makes the current axis box square, तो स्क्वायर बॉक्स टाइप में बन जाएगा जो axis है बेसिकली। तो axis नॉर्मल, इससे सारे इफेक्ट्स हैं वो कैंसिल हो जाएंगे। Axis off, this command turn off all axis labelling, tick marks and background, ये सब कुछ उसे ऑफ कर देगा। axis ऑन करेंगे, this command turn on all axis labelling, tick marks and background, ये सारी चीजें। तो ये सारी चीजें आप आगे यूज करने वाले हैं। क्लियर है? तो जो कमांड आपको पता चलती हैं तो आप उन्हें एक जगह पर लिख लिया करो, जिससे कि आपको जब कहीं जरूरत पड़ेगी तो आप एटलीस्ट देख पाएं। कई बार हम भूल जाते हैं, लेकिन लिखा होगा तो उसे आसानी से आप खोज सकते हैं। ठीक है, तो हमें क्रिएट करने हैं multiple plots on the same axis. ये आप हमारे पिछले लेक्चर में सीख चुके हैं, हालांकि हम दोबारा देखते हैं, इसमें कुछ और एडवांसमेंट करेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, x is equal to हमने लिमिट लिया माइनस पाई से लेके पाई तक, बेसिकली हमने लिया है जो एंगल है माइनस पाई से लेके पाई तक, और इंक्रीमेंट जो रखा है that is pi by twenty का। तो सबसे पहले आपने y one is equal to लिखा साइन एक्स और y two is equal to cos x, ये दो सिग्नल ले लिए। आपने plot किया x comma y one comma b, blue से आप करना चाह रहे हैं और डैश लिया है, डैश से सॉलिड लाइन आती है, सिंपल सॉलिड लाइन आएगी। उसके बाद आपने होल्ड कर लिया पहले वाले plot को और दूसरा वाला plot आपने लगाया x comma y two comma k black के लिए रहता है और डैश डैश आपने किया तो ये डैश के लिए होगा, तो इस तरीके से आना चाहिए। उसके बाद आपने लीजेंड भी लगा दिया साइन एक्स और कॉस एक्स, तो इसका जो आउटपुट आएगा कुछ इस तरीके से आएगा। आप रन करके देख सकते हैं, तो आप देख पा रहे हैं साइन एक्स वाला है ब्लू से दिखाया है और कॉस एक्स वाला है वो ब्लैक से है और डैश है, ठीक है, क्लियर है। तो ये एक ही plot में आपने सेम axis पे बेसिकली दो प्लॉट्स को बना लिया। अब सपोज आप चाह रहे हैं कि जो हमारे दोनों plot हैं वो डिफरेंट डिफरेंट विंडोज में आए, तो उसके लिए क्या किया जाए, तो उसके लिए सिंपल ये तरीका होता है कि आपको जो कोड लिखा है उससे पहले आप लिख लेंगे सिंपल फिगर वन। जरूरी नहीं आप यहाँ पे लिखें, इसे हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो हम एक फाइल ओपन कर लेते हैं, उसमें इस कोड को लिख लेते हैं। कोड हमने लिख लिया, ठीक है, सेव किया और रन किया। तो देखिए दो फिगर्स आए, फिगर वन और फिगर टू, दो विंडो आ गई। ये फिगर वन की आ रही है, फिगर टू की आ रही है, तो दो अलग अलग axis में आ रहा है। पहले सेम axis पे आ रहा था, यहाँ पर अलग अलग axis पे आ रहा है। तो ये बेसिकली किसकी मदद से हुआ है वो आपको देखना है। तो हमने यहाँ पे जो फिगर वन लिखा है, आप चाहें तो इसे जरूरी नहीं है यहाँ पर लिखें, आप इसे यहाँ से कट करके, और क्योंकि ये कमांड रन होगी उसके बाद ये होगी ये होगी, जहां पर plot कर रहे हैं उससे पहले इसे लिखना जरूरी है। तो बेसिकली इससे क्या होगा कि फिगर वन क्रिएट हो जाएगा, उसके लिए एक फिगर वन क्रिएट होगा, उसमें ये फिर plot हो जाएगा, फिर फिगर टू क्रिएट हो जाएगा, उसमें फिर ये plot हो जाएगा। तो ये तरीका है। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं, ऊपर लिखने की आवश्यकता नहीं है मेरे हिसाब से। तो इसे भी हम रन करके देखते हैं हमारा काम हो पा रहा है कि नहीं। तो देखिए दोनों फिगर आ रहे हैं, क्लियर है, क्योंकि MATLAB line by line execute करता है प्रोग्राम को। अगर आप ऊपर सबसे पहले लिख देंगे फिगर वन तो पहले ये फिगर विंडो बन जाएगी, लेकिन खाली पड़ी रहेगी, प्लॉटिंग यहीं पर जाके होगी। तो आपको एक से ज़्यादा अगर विंडो में आप फिगर को plot करना चाह रहे हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं, ये भी एक तरीका है। क्लियर है? तो देखिए इस तरीके से आउटपुट आ रहे थे, ठीक है। उसके बाद कंसेप्ट है सब plot का। सब plot का मतलब ये है कि many figures in same window, figure window एक ही रहेगी और उसके अंदर axis अलग अलग होंगे, लेकिन कई सारे फिगर्स आएंगे। तो इस तरीके से जैसे आप बनाना चाह रहे हैं तो यहाँ पर मान के चलिए कि जैसे एक ये फिगर विंडो है, इस फिगर विंडो में आपको सिक्स फिगर्स plot करने हैं और सिक्स में भी फिर आपको देखना है कि तीन एक उसमें आनी चाहिए लाइन में, तीन इसमें आ रहे हैं, तीन इसमें, मतलब दो रो और तीन कॉलम, ये है कि नहीं? यही तो हुआ। मैट्रिक्स फॉर्म में आप बनाते हो तो दो रो हैं यहाँ पे और तीन कॉलम है, है? तो उसके लिए सिंपल कमांड, जैसे आपने सब plot आप लिख दे टू कॉमा थ्री, तो ये रो और कॉलम का बेसिकली वो बता रहा है कि कितने रोज और कॉलम। टू कॉमा थ्री जैसे लिखा तो समझ लीजिए कि फिगर विंडो में सिक्स फिगर्स के लिए स्पेस क्रिएट हो गया, टू कॉमा थ्री लिखते साथ ही। अब आप कॉमा ला के वन लिखेंगे तो वो पहला वाला ही axis हो जाएगा। टू लिखेंगे तो ये हो गया, थ्री हो गया तो इसकी बात कर रहे हैं, इस तरीके से फोर फाइव सिक्स। तो आप जिस पर्टिकुलर axis में जिस plot को बनाना चाहते हैं उससे पहले ये लिख देना है, अपना काम हो जाएगा। देखिए तो अभी जो हमारे पास कोड है इसमें आपको दो ही तो plot बनाने हैं, साइन एक्स और कॉस एक्स का। तो आप चाहें तो इसे एक रो में बना सकते हैं या फिर दो रो में बना सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, बताइए, यहाँ पे हमने दो रो में बनाया, एक रो में, तो टू कॉमा वन लिखा है, इसका मतलब दो रो और एक कॉलम। ठीक है, आप चाहें तो वन कॉमा टू भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो आपने सब plot लिख दिया। पहले वाले में आप फिगर लिख रहे थे, फिगर वन लिखा था तो वो इंडिविजुअल फिगर में चला गया था, यहाँ फिगर टू लिखा था, लेकिन आप चाह रहे हैं एक ही फिगर के अंदर सब plot में आना चाहिए, तो subplot two comma one comma one, और यहाँ पे लिखा है subplot two comma one comma two, तो ये वाला पहले में आ जाएगा, ये दूसरे में आ जाएगा, तो इसका जो आउटपुट आएगा कुछ इस तरीके से आएगा। ये एक ही विंडो में है, सेम में। ठीक है, इस कोड को एग्जीक्यूट करके हम देख सकते हैं। आप कमांड विंडो पर भी पूरा कोड लिख सकते हैं चाहें तो, टेम्परेरी आप देख रहे हैं, और आपको उसे फ्यूचर यूज के लिए रखना है तो एक फाइल में रखना होगा। मैं सिंपली यहाँ पे इसको कमांड विंडो पे लिख रहा हूँ, देखिए रन होके आ गया, आगे दोनों एक ही फिगर विंडो में, अलग अलग फिगर नहीं है। क्लियर है? तो आई थिंक आपको सब plot का कंसेप्ट भी क्लियर होगा। तो आप सब plot कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स में आप plot बना सकते हैं। तो ये कुछ एडिशनल फीचर आपने सीखे। आई थिंक आपने ये फीचर्स को एंजॉय किया होगा। फिर भी आपको कोई दिक्कत है तो आप मेरे को मेल कर सकते हैं on my mail ID matlabyrkt। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें। Thank you.